Today we will discuss about section 9 of CPC 1908. If you like my video, so like and comment and also subscribe my channel. So let's start video. Section 9 section nine है जो हमारा CPC का, ये क्या बात करता है? कहता है court to try all civil suits unless barred. Court सभी सिविल सूट्स को ट्राई कर सकता है अनलेस बार्ड, जो उनसे बार्ड नहीं है। सबसे पहले क्वेश्चन ये अराइज होता है, कोर्ट सूट को किस तरह से ट्राई करेगा? कोर्ट के पास कुछ पावर तो होनी चाहिए। ऐसे तो कोई भी किसी भी कोर्ट में जाएगा और वहाँ पे केस फाइल कर देगा और बोलेगा कि डिसाइड करो। तो सभी कोर्ट्स के पास जुरिस्डिक्शन, कोर्ट के पास जुरिस्डिक्शन होनी चाहिए ट्राई करने की सूट्स को। अब जुरिस्डिक्शन जो टर्म है इसका क्या मतलब होता है? कहता है जो जुरिस्डिक्शन है वो हमारे CPC में कहीं पर भी डिफाइंड नहीं है, इसलिए हम इसका सिंपल मीनिंग क्या होता है जुरिस्डिक्शन का? Jurisdiction it can be describe as a power. ये हमें क्या बताती है? पावर बताती है। Power of court to settle the matter. Power है ये कोर्ट की कि वो क्या करे, सेटल द मैटर, मैटर को सेटल करे। अब एक इंडियन जुडिशरी ने एंशियंट टाइम पे एक लीगल मैग्जिम दी थी हमें, यूबी जस एबी रेमेडियम, जिसका मतलब होता है which mean where there is a right there is a remedy. जहाँ पर राइट है वहाँ पर रेमेडी होगी। इसका मतलब जहाँ पर किसी पर्सन का राइट इन्फ्रिंज होगा तो वहाँ पर वो क्या राइट, अपने राइट को उसको उसके लिए क्लेम कर सकता है कि मेरा राइट इन्फ्रिंज हुआ है, तो उसे क्या मिलेगी? रेमेडी मिलेगी। रेमेडी या तो कंपनसेशन मिल सकती है, कुछ और भी। अब अगर हम सेक्शन नाइन पे आते हैं, जो हमारा सेक्शन नाइन है ये क्या है? एक गेटवे है CPC का। गेटवे मीन्स जो जैसे अगर हमें कॉलेज जाना है, स्कूल जाना है, तो हम किस तरह से एंटर करेंगे कॉलेज या फिर स्कूल? थ्रू गेट, गेट के थ्रू करेंगे। तो हम सेक्शन नाइन के सेक्शन नाइन के थ्रू ही हम CPC के अंदर एंटर करते हैं, तो इसको सेक्शन नाइन को गेटवे ऑफ CPC भी बोलते हैं। The court shall, subject to the provision herein contained, have jurisdiction to try all suits of civil nature excepting suits of which their cognizance is either expressly or impliedly barred. ये क्या कहता है? द कोर्ट शैल, कोर्ट के पास पावर है, शैल मीन्स मैंडेटरी पावर है। जहाँ पर शैल आता है वहाँ पर क्या होता है? मैंडेटरी, मतलब कोर्ट को करना ही पड़ेगा। मे आता है वहाँ पे डिस्क्रिशन होती है, कोर्ट जो जज होता है उनके पास डिस्क्रिशन पावर होती है, वो कर भी सकता है नहीं भी कर सकता, पर जहाँ पर शैल आ जाए वहाँ पर मैंडेटरी है, उन्हें करना पड़ेगा। The court shall subject to the provision herein contain, जो ये ब्रैकेट में लिखा हुआ है इसका मतलब जो भी CPC के अंदर बेसिक रिक्वायरमेंट्स हैं उसकी, उनको फुलफिल करना पड़ेगा कोर्ट को। हैव द जुरिस्डिक्शन, और उसके पास क्या है, जुरिस्डिक्शन है कि वो सभी सूट्स को सुन सकता है जो सिविल नेचर के हैं, सिर्फ उन्हीं सूट्स को छोड़कर जो उनसे एक्सप्रेसली तौर पर या फिर इम्प्लाइडली तौर पर बार्ड हैं, जिनका कॉग्निजेंस बार्ड है। अब हमारे पास इस सेक्शन में दो एक्सप्लेनेशंस भी दे रखी हैं। बार्ड जो बताता है कि कौन से ऐसे केसेस हैं जो बार्ड हैं। इन एक्सप्लेनेशन में कुछ ज़्यादा टेक्निकल नहीं है, सिर्फ एक सिंपल सा क्या बोला है, जो उनसे कोई रिलीजियस रिट्स पे, सेरेमनीज पे जो उनसे क्वेश्चन उठेंगे वो वाले सूट्स जो सिविल CPC है वो मतलब बार्ड हैं, वो इसमें नहीं, वो नहीं सुन सकता। और कौन से सूट्स होते हैं? ऐसे सूट्स, ऐसे केसेस जिनके लिए अपना अलग से कोर्ट बना हुआ है या फिर अपना अलग से ट्रिब्यूनल बना हुआ है, वो वाले केसेस जो है ये नहीं सुन सकता। ऐसे कौन से होते हैं? फॉर एग्जांपल जैसे कोई भी कंपनी का कोई भी मैटर है वो कहाँ जाएगा? कंपनी ट्रिब्यूनल में, क्योंकि जो कंपनी का ट्रिब्यूनल है वो बना हुआ है। कंज्यूमर का कोई मैटर है तो वो कंज्यूमर ट्रिब्यूनल में जाएगा, क्योंकि उसके लिए अलग से अपना एक ट्रिब्यूनल बना हुआ है, वो यहाँ पर नहीं आ सकते, इसलिए वो यहाँ पर क्या किए हुए हैं? बार्ड किए हुए हैं। अगर हम मीनिंग की बात करें, जुरिस्डिक्शन का मतलब क्या होता है? अभी हमने बताया जुरिस्डिक्शन मतलब कि ये लिमिट बताता है और पावर बताता है कि कोर्ट की क्या पावर होती है टू सेटल द मैटर, कि मैटर को किस तरह सेटल करना है, कोर्ट के पास पावर होती है। अब हमारे पास केस आया था एक हृदयनाथ रॉय वर्सेस रामचंद्र का, कलकत्ता हाई कोर्ट का ये केस था 1992 में। इस केस में जुरिस्डिक्शन का मतलब बिल्कुल डिटेल में बताया उन्होंने। क्या बताया? जो जुरिस्डिक्शन है ये डिफाइन करती है। जुरिस्डिक्शन को किस तरह डिफाइन किया उन्होंने? कहते हैं जुडिशियल पावर है कोर्ट की कि वो क्या करे, कि सुने, डिटरमाइन करे और अपने एक्शन पर पहुँचे। सुनने मतलब कोर्ट के पास पावर है कि वो केस को सुने और अपना उसमें जजमेंट या डिक्री पास कर दे। ये कोर्ट की पावर होती है। इन सिंपल वर्ड्स में हम क्या बोलेंगे, कोर्ट की पावर है टू सेटल द मैटर, कि वो मैटर को सेटल करे। अब lack of jurisdiction, lack of jurisdiction कहाँ पर हो सकती है? अगर हमें लैक देखें कि कहाँ पर लैक होगी, जो जिन कोर्ट्स के पास जुरिस्डिक्शन नहीं होगी वहाँ पर लैक ऑफ जुरिस्डिक्शन हो जाएगी, वहाँ पर वो जो उनसे कोर्ट्स हैं वो उन केसेस को नहीं सुन सकते। अब सबसे पहले हमारे पास तीन तरह की जुरिस्डिक्शन होती है जो मेन जुरिस्डिक्शन है, territory jurisdiction, pecuniary jurisdiction, subject matter jurisdiction. जो टेरिटरी जुरिस्डिक्शन होती है वो टेरिटरी बेस पे होती है। टेरिटरी बेस पे मतलब कि जैसे अगर हम टेरिटरी की बात करें, the territory which is in which a court can exercise its power it's called its territorial jurisdiction. जो टेरिटरी के ऊपर बेस हो, फॉर एग्जांपल जैसे करनाल है, करनाल के अंदर कोई केस हेल्ड हुआ है तो वो कहाँ पे जाएगा? करनाल कोर्ट के पास, उसके पास जुरिस्डिक्शन है कि वो उसे सुन सकता है। लेकिन अगर वो बंदा उठ के अम्बाला कोर्ट में चला जाए तो उसके पास उसकी जुरिस्डिक्शन नहीं है, क्योंकि वो टेरिटरी पे नहीं है। वो कहेगा कि वहाँ पर है तो वहाँ पर ही अपना केस डालो ना। तो इसके बाद पेक्यूनरी जुरिस्डिक्शन, सेकेंड जो पेक्यूनरी जुरिस्डिक्शन का मतलब होता है means the authority of the court to hear and decide the matter on the basis of monetary value. Monetary value means पैसों वाली वैल्यू को देख कर, पैसे डिसाइड, पैसे दिए हुए होते हैं, हर पैसे दिए हुए नहीं होते, जैसे कि हर कोर्ट के अमाउंट फिक्स किया हुआ होता है कि ये वाला कोर्ट इतने अमाउंट तक के केसेस को सुनेगा, ये वाला कोर्ट इतने मैटर के केसेस को सुनेगा। तो ये क्या होती है? पेक्यूनरी जुरिस्डिक्शन होती है। सब्जेक्ट मैटर जुरिस्डिक्शन होती है। The court can decide, the court have been divided on the basis of subject matter. Court को किन बेसिस पे डिवाइड किया गया होता है? सब्जेक्ट मैटर के बेस पे डिवाइड किया गया होता है। जैसे किसी कोर्ट को नाम दे दिया कि ये फैमिली मैटर वाला कोर्ट है तो यहाँ पे सारे फैमिली वाले केसेस जाएँगे, ये वाला कोर्ट, कोर्ट है तो इस पे ये वाले केसेस जाएँगे जिनका सब्जेक्ट मैटर दे दिया है। तो इन्हें क्या है, तीन तरह की हमारे पास जुरिस्डिक्शन है, टेरिटरी, पेक्यूनरी, सब्जेक्ट मैटर। और भी होती है पर इस, इसमें सिर्फ तीन ये मेन है। अब जुरिस्डिक्शन लैक कहाँ पे होगी? The jurisdiction, the simply the court have the power to deal the cases, but if the court does not have the does not have any of the jurisdiction, कहता है अगर कोर्ट के पास इनमें से कोई जुरिस्डिक्शन नहीं है तो हम क्या बोलेंगे उसे? लैक ऑफ जुरिस्डिक्शन बोलेंगे। When the court does not have the jurisdiction, अगर कोर्ट के पास जुरिस्डिक्शन नहीं होती और फिर भी अगर वो अपना केस डिसाइड कर दे तो वो जो केस होगा उसकी जो डिग्री पास होगी, जजमेंट होगी, जो भी उसका एग्जीक्यूशन होगा वो सब क्या होगा? वर्ड या फिर वर्डेबल होगा as per the circumstances, upon the circumstances. अब हमारे पास सेक्शन नाइन में दो कंडीशन आई थी, एक तो सिविल सूट्स की कि कोर्ट के पास पावर है कि वो सभी सिविल सूट्स को सुन सकता है, सेकंड उन केसेस को नहीं सुन सकता जो एक्सप्रेसली और इम्प्लाइडली बार्ड होते हैं। सिविल सूट्स को हम अगर एक्सप्लेन करें, सिविल सूट्स कौन से होते हैं? सिविल सूट्स वो होते हैं जो उनसे क्रिमिनल नेचर के नहीं होंगे, उन्हें हम सिविल सूट्स बोलते हैं। अब इसमें एक केस हुआ था सिविल सूट्स के ऊपर ही कि सिविल सूट्स का क्या है, सेक्शन नाइन के अंदर एक केस हुआ, Kehar Singh Nihal, Kehar Singh Nihal Singh versus custodian general. इस केस में क्या हुआ था, द कोर्ट एलेबरेट, कोर्ट ने इलेबरेट किया था सिविल प्रोसीडिंग के कंसेप्ट को कि सिविल प्रोसीडिंग क्या होता है, उन्होंने बताया उसे। It defined as a grant of private right, वो बताते हैं कि जो प्राइवेट राइट किसी इंडिविजुअल का, किसी कॉरपोरेशन का, जो कि सोसाइटी के अंदर है, the object of action is reward as to recovery private right. In other words the civil action may be described as the proceeding between the two parties for the uh, for the implementation or redressal of private right. ऐसे केसेस जो कि प्राइवेट राइट के ऊपर बेस होते हैं दो पर्सन के, उसको क्या बोलते हैं हम? सिविल राइट्स बोलते हैं। इस केस में उन्होंने ये बताया है, उन्होंने सिविल राइट का मतलब बताया, सिविल नेचर बताया कि सिविल नेचर क्या होता है। एक सेकंड कंडीशन क्या थी सेक्शन नाइन की, ऐसे केसेस जो कि एक्सप्रेसली और इम्प्लाइडली बार्ड होंगे वो वाले केसेस नहीं सुने जाएँगे। अब सूट एक कौन से होंगे? एक्सप्रेसली और इम्प्लाइडली। दो बातें हैं इसमें, एक्सप्रेसली बार्ड और इम्प्लाइडली बार्ड। एक्सप्रेसली बार्ड कौन से केसेस होते हैं? ऐसे cases a suit a suit is said to be expressly barred, उनको बोलेंगे expressly barred when it is prohibited by the statute for the time in for the time being in force, zone से हमारे स्टेट्यूट को क्या करते हैं? प्रोहिबिट करते हैं, वो वाले केसेस इसके अंदर नहीं होंगे, वो बार्ड होंगे। The suit impliedly barred, impliedly barred मतलब a suit is said to be impliedly barred, हम उन केसेस को बोलेंगे, उन सूट्स को बोलेंगे when it is said to be excluded by the general principle of law, जो कि एक्सक्लूड किए गए हैं जनरल प्रिंसिपल ऑफ लॉ से। I hope you will like my video. Thank you.